मुख्यमंत्री जो कि ED के डर से पिछले 40 घंटे से फरार बताया जा रहा था, वो एक राज्य का मुख्यमंत्री है लेकिन ED के डर से फरार चल रहा था। उसके आवास पर जब ED की टीम छापेमारी करती है और अलमारी की चाबी जब नहीं मिलती है तो अलमारी के ताले को तोड़कर 36 लाख रुपए नगद बरामद किया जाता है। एक करोड़ पच्चीस लाख की बीएमडब्ल्यू कार उसके आवास से ED जब्त करती है और उससे पूछताछ करने के लिए ED उसे जगह-जगह तलाश रही थी, लेकिन पिछले 40 घंटे से वो मिल नहीं रहा था। उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई जा रही थी। अखबारों में एडवर्टाइजमेंट दिया जा रहा था कि हमारे गुमशुदा मुख्यमंत्री को अगर कोई पहुंचाता है तो उसे ग्यारह हजार रुपये का इनाम दिया जाएगा। वो मुख्यमंत्री अचानक से अपने आवास में प्रकट हो जाता है और उसके बाद ED की टीम उससे पूछताछ करने वाली है। सात हजार से ज़्यादा CRPF जवानों की तैनाती की गई है। राजभवन से लेकर ED कार्यालय तक और सीएम हाउस तक धारा 144 लगा दी गई है। सात हजार सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है और उस मुख्यमंत्री की कभी भी गिरफ्तारी हो सकती है। और इतना ही नहीं बल्कि अब सरकार भी गिर सकती है और सरकार गिरने के बाद उस मुख्यमंत्री ने चाल ऐसा चला है कि Bihar में जिस प्रकार से laluprasadyadav ने जेल जाने से पहले अपनी पत्नी rabri devi को मुख्यमंत्री की गद्दी सौंप दिया था, ठीक उसी प्रकार से वो मुख्यमंत्री भी अपनी पत्नी को ग-, पत्नी को गद्दी देने की बात कर रहा है, उसको मुख्यमंत्री बनाने की बात कर रहा है। तो आपने ठीक समझा है, हम बात कर रहे हैं jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant soren की, जो कि पिछले 40 घंटों से फरार चल रहे थे। और फरार ही नहीं चल रहे थे बल्कि विपक्ष के नेता और आप कह सकते हैं कि Bihar भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। उनके बारे में अखबारों में विज्ञापन दिया जा रहा था कि हमारे राज्य के मुख्यमंत्री फरार चल रहे हैं, लेकिन अचानक से Hemant soren प्रकट हो जाते हैं और आज लगभग एक बजे से ED उनसे पूछताछ कर रही है। सात हजार सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है और बताया जा रहा कि अगर Hemant soren की गिरफ्तारी अगर होती है तो उस स्थिति में कल्पना सोरेन जो कि उनकी पत्नी है उनको jharkhand का मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। आज सुबह से ही जेएमएम के तमाम विधायक, तमाम मंत्रियों एवं कह सकते हैं कि महागठबंधन के तमाम सहयोगी दलों के विधायकों एवं मंत्रियों के साथ मुख्यमंत्री की गहन मंत्रणा चल रही थी और उसके बाद ये प्रस्ताव लाया गया है कि अगर कहीं Hemant soren की गिरफ्तारी हो जाती है, जो कि निश्चित बताई जा रही है, उस स्थिति में कल्पना सोरेन को jharkhand का नया मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। आप सोच रहे होंगे कि Bihar की तरह ही jharkhand में क्या चल रहा है, तो आपको बताते चले कि जिस प्रकार से Bihar में महागठबंधन सरकार अब गिर चुकी है, jharkhand में भी महागठबंधन की सरकार है। आरजेडी का सपोर्ट Hemant soren को लगातार मिलता रहा है। आरजेडी अभी jharkhand में भी सरकार में है और ऐसा लग रहा है कि महागठबंधन सरकार आज गिर सकती है। आपको बताते चले कि Hemant soren भी ठीक वही उसी तरीके से फंसे हुए हैं जिस प्रकार से lalu प्रसाद यादव फंसे हुए थे। Lalu Prasad Yadav land for job scam में जहां फंसे हुए हैं, वहीं Hemant soren खनन खनन घोटाला है और जमीन घोटाला है, जिस मामले में ED उनसे आज पूछताछ कर रही है। आपको बताते चले कि jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant soren के दिल्ली स्थित आवास की ED ने तलाशी ली, जहां से 36 लाख रुपए, एक एसयूवी और कुछ आपत्तिजनक दस्तावेज जब्त किए गए हैं। दरअसल ED की टीम jharkhand के भूमि और पत्थर खनन घोटाले की जांच कर रही है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के कर्मचारियों के नाम पर होटल बुक करना, सम्मेलन की आड़ में छापे के लिए Ranchi में अधिकारियों को इकट्ठा करना, दिवाली ऑफर कॉल के जरिए पत्नी को प्रलोभन देकर फरार आरोपी को गिरफ्तार करना, सीनियर आईएएस ऑफिसर की पत्नी के काले जादू की हरकतों का सामना करना, ये ED अधिकारियों की ओर से उठाए गए कुछ ऐसे कदम हैं जिससे इस मामले में आरोपियों को पकड़ा जा सके। वहीं आपको बताते चले कि जहां तक न्यूज़ 18 की बात है तो न्यूज़ 18 की एक रिपोर्ट है जिसके मुताबिक बीते दो साल से इस घोटाले को लेकर ED टीम जांच में लगी हुई थी। इस केस में मुख्यमंत्री Hemant soren और छह सीनियर आईएएस एवं आईपीएस अधिकारी भी रडार पर है और उनके साथ छह आईएएस और छह आईपीएस अधिकारी भी रडार पर है, जिसमें से कुछ आईएएस और आईपीएस अधिकारियों की भी गिरफ्तारी संभव है। वहीं बताया जा रहा कि jharkhand में छापेमारी के लिहाज से एक कठिन राज्य माना जाता है। जिस प्रकार से Bihar में आरजेडी के कह सकते हैं कि एक भक्त सपोर्टर होते हैं जो कि आरजेडी के लिए जान दे सकते हैं, उसी तरीके से jharkhand में Hemant soren का भी कुछ क्रेज है, आदिवासियों में क्रेज है और इनके जो समर्थक होते हैं वो बुर्बक टाइप के होते हैं। और कहा भी गया है कि पागल से कभी भी लड़ाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन लोगों का जो होता है बंद होता है या जो भी होता है उसमें मार पीट एकदम एक्शन से भरपूर होता है। और आज भी आशंका जताई जा रही है कि Hemant soren की अगर गिरफ्तारी होती है तो Ranchi में कई जगह आदिवासी और जो Hemant soren के समर्थक हैं वो बवाल मचा सकते हैं। इसके लिए राजभवन, ED कार्यालय और मुख्यमंत्री आवास के 100 मीटर के दायरे में धारा 144 लागू की गई है। वहीं Ranchi के कई इलाकों में धारा 144 लागू कर दी गई है। बताया जा रहा कि दरअसल आज jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant soren की गिरफ्तारी हो सकती है। वहीं आपको बताते चले कि जिस तरीके से Bihar में महागठबंधन की सरकार गिर चुकी है, उसी तरीके से jharkhand में भी महागठबंधन के सरकार का गिरना तय माना जा रहा है। और ये बताया जा रहा कि अब कल्पना सोरेन अगले मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले सकती हैं। इस मामले में जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।